हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो शिवा लेर्निंग फॉर मोर अपडेट्स यू अलसो लॉग इन तो आर वेपसाइट www.shivalearning.in फ्रेंस इस वीडियो में हम बात करेंगे what will be the expected qualifying marks for J.E.Mains 2019 जेनवरी तो जेनवरी में J.E.Mains का exam हुआ था उसमें expected qualifying marks क्या रह सकते हैं as per the analysis as per the previous years expected qualifying marks तो चलिए गाई शुरू करते हैं और शुरू करने मेरी आप से रिक्वेस्ट अगर आप हमारे चैलर पर नए हैं तो प्लीज इसे ऐसी रेगुलर अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए कितले सब्सक्राइब से कुटल थे वे बात करते हैं कौनु क्यों से फेक्टर होती है जोर्ज तेटी पेसिक करते हैं तौर एक्जाम के करते हैं तोौन इस डिफिकल्टी लएवल और थे आविलेबल तो अगर जो candidates होते हैं उनकी seats remain same रहती है अगर seats एकदम equal रहती है last year के according और candidates अगर increase हो जाते हैं तो जैसी बात है cut off increase होती है और अगर difficulty level of questions अगर questions होते हैं थोड़े easy आते हैं या questions अगर ज्यादा difficult आते हैं if very difficult questions are asked in the exam then the cut off score for the exam is likely to be low तो अगर difficulty level high रहता है तो cut off के low रहने के chances रहते हैं और if seats are less and candidates are more than the cut off score will automatically increase अगर seats कम हैं और candidates जाना हैं तो cut off score automatically increase होगा तो इस बार इन तीनो factors को देखते वे जो as per the analysis experts द्वारा उसकी बात करें तो cut off जो रह सकती है हम बात करें considering major factors in mind we can say that a slight variation is expected in the cut off score it's not likely to go very low or very high J means 2019 expected cut off or qualifying marks मैं आपको बता तो किस तरह से हैं तो इस बार ज्यादा high जाने की भी उम्मीद नहीं ज्यादा कम जाने की उम्मीद हैं अगर general की बात करें तो 70 to 80 marks qualifying marks बता रहा हूं मैं आपको OBC NCL 43 marks to 50 marks ST के लिए 27 to 30 marks और ST के लिए 22 to 26 marks तक qualifying marks हो सकते हैं अगर इन तीन major factor को जिहान पर रखके इस बार की cut off का expected करा जाए तो तो लास्ट में बात मुलनों चाहों just qualifying J means is not enough to get a good college you need to score sufficiently high score besides fulfilling other eligibility criteria to get a good college और branch of your choice तो हर college के साब से भी depend करता है वही तीन factor depend करते हैं कि उस college में seat कितनी है तो उसके साब से भी आपको अच्छा score करना पड़ेगा और खाली qualifying marks से enough नहीं है कि आप एक अच्छा college आपको मिले तो गाई यह जो आपकी screen पर है यह expected qualifying marks के list आप इसे देख सकते है नोट डाउन कर सकते हैं रिमाइंड कर सकते हैं तो गाइस प्रोबैबली यही रहता है थोड़ा सा वैरी करता है हमारा और ऐसी रेगलोर अपडेट्स के लिए हमारा चनल शिवा लर्निंग जरू सब्सक्राइब करिए और ऐसी further updates के लिए इसके लिए बैल आइकन भी प् शिका लिए प्रोबैबली न अजे बीच दो यरूंबाएद कर लिए इसके लिए बाईकता है जोड़ कर सकते हैं जबू यहीं हिरूजारा लिए बीचली न जबसे रहता हैं इसकते हैं रहता हैं प्लबद़ने बादेशपने बादाह और फंबस्वर्म जबस्सक्षण